हलो दोस्तों आज की वीडियो मैं आपको बताऊंगा आप अपने आईफॉन में आई मैसेज से किसी को कॉंटेक्ट कैसे सेयर करें इसके लिए आपको कॉंटेक्ट एप ओपन करना है कॉंटेक्ट एप ओपन करने के बाद आपको वो कॉंटेक्ट सेलेक्ट कर लेना आपको ज message को option दिखेगा, आपको message पर tap करना है, message पर tap करने के बाद, आपको उस पर्चम का नाम सर्च कर लेना है, 2 में, जिसे आपको ये contact भेजना है, तो मैं search करता हूँ, नाम, मैंने नाम सर्च कर लिया, अब मैं यह contact send कर दूँगा, blue color में, arrow को option दिख रहा है, इस पर tap करना है, अब यह contact share हो चुका है, मैं आपको message आप open करके दिखा देता हूँ, contact share हो चुका है, यह देखिए, contact share हो चुका, बिसाल सिंग से मैंने किया था, यह contact जा चुका है, ऐसे ही आप अपने आयों में contact को share क कर सकते हैं, अगर आपको video अच्छी लगी है, चैनल को subscribe करें, video को like करें, bell icon प्रेस करना न भूलें, जिससे आपको time to time notification मिलती रहे, thanks for watching.